तो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल पे मुक्षिवम ग्यान की धर्ती गया पे तो देख सकते हैं ठीक हमारे पीछे जो यह रबर डेम है और यह भारत का दूसरा और बिहार राजी का पहला रबर डेम है बहुत ही सनदार है जिसे बोला जाता है कि फल्गु नदी पानी कभी नहीं टिकता था तो इससे बनने के बाद अब सायद पानी टिकेगा तो चलिए भी मैं आपको फल्गु नदी के कुछ बारे विश्यस बताता हूँ और इसका पूरा व्यू दिखाता हूँ प्रेंड्स अभी जो कि कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और आर्थारीक का उद्गाटन है जो कि मन्य श्रीनितिश कुमार जी हैं बिहार के मुख्य मंत्री वही इसका उद्गाटन करेंगे और यह देख सकते हैं अभी अस्टेज बना हुआ है इसी अस्टेज पर आएंग कि अपना जो भी बहां सर वगरा देंगे हुआ है कि ऐसा माना जाता है फ्रेंड्स की जो फल्गु नदी है इसको सीता माता जी ने श्राप दिया था कि इसमें कोई पानी नहीं रहेगा और अंता वाहिनी साइद बोला जाता है और इस नदी के अंदर-अंदर हमेशा पानी बहते रहता है और अब तो डैम बन गया है जिसे की अब उपर ही पानी रहेगा जिसे शृतधालू असनान कर सकते हैं अराम से पहले था कि जब स्रधालू आते थे पित्री पक्ष मेला या कभी तो उसको खोदना पड़ता था नदी को और खोदने के बाद पानी निकल जाता था तो उसमें सनान करते थे लोग और अब ऐसा नहीं है अब देख सकते हैं पानी बहुत ही भारा है और इसका कुल लंबाई है फ्रेंड्स 640 मीटर जो की बहुत ही लंबा है और मस्त लग रहा है देखने में ऐसा रबर डेम जो की बिहार में पहली बार बना है दोस्तों अभी हम लोग 6 तारीक है या 6 तारीकों आये हैं यहां पर रबर डेम पर गूमने के लिए बट अभी डेम के उपर जाना अलाव नहीं है क्योंकि अभी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है क्योंकि अब लास्ट है 8 तारीक हो ही इसका उधगाटन होना है और बहुत ह हम लोग को रोका गया और हम लोग किनार से वीडियो बना रहे हैं जैसे कि आर तारीकों अगर आप आईएगा घाटन हो जाता है तो आप इस पर जा सकते हैं उसके बाद कोई रोक टेक नहीं होगा अभी पूलिस बहुत सारी यहां पर खड़े हैं जो कि मना करते हैं क्योंक अपने पित्री का जो है उसके मोक्ष प्राप्ति करने के लिए जो कि पिता का जो हमारे उपर रिण है उससे उधार होने के लिए बहुत सारे देश विदेश से आते हैं यहां पे पिंड दन करते हैं और इस फल्गु नदी में असनान करते हैं और असनान करने के बाद मोक् दिखाई दे रहा था धूस्तों कि आपको काली हालका दिखाई दे रहा है वही है और जाती है फूल जाती है और पानी याधिentes हो прям कर दिया जाता है तो हवा निकल जाता है और पानी भी गया इसके वजह से इसका रवर डेम सी है पूरा फूला हुआ है और फूलने के वज़ा से देख सकते हैं कि इतना पानी इसमें अस्टोक हो गया है और इधर देख सकते हैं बेरियर भी लगाया गया है कि नदी में पानी गहरा है क्रिपिया आगे न जाएं तो देख सकते हैं बहुत ही गहरा है तो फ्रेंड्स अभी आ आउटो वाले से बोलते हैं कि मुझे रबर डेम जाना है तो रबर डेम के पास लेकर आ जागा और नहीं तो आप उसे बोल सकते हैं कि विश्नुपद मंदिर जाना है क्योंकि विश्नुपद मंदिर के ठीक पीछे आप आईएगा तो यह रबर डेम दिखाई देगा जो कि य आप घूम सकते हैं और रबर डेम आने के बाद यहां भी घूम सकते हैं विश्णूपत भी मंदिर भी घूम सकते हैं और रबर डेम दोनों घूम सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में प्रेंस तब तक लिए बाई-बाई